आज आप सबके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ ये Café style sandwich की रेसिपी। इसके लिए आपको बाहर जाके बहुत ज़्यादा पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, घर पे ही आप बिल्कुल Café Style ये सैंडविच बना सकते हैं, वो भी बिना ग्रिल टोस्टर के। बहुत ही टेस्टी लगेगा, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसे खाने के बाद ना बाहर आप ये सैंडविच खाना भूल जाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए ब्रेड और हमें लेनी है चार ब्रेड। एक सैंडविच बनाने के लिए चार ब्रेड आपको लेनी है। आप इसकी जगह पे ब्राउन ब्रेड का यूज़ भी कर सकते हैं। अब इस चारों ब्रेड के ऊपर ना हम बटर को अच्छे से लगा लेंगे और बटर लगाने में कंजूसी बिल्कुल भी मत कीजिएगा, अच्छे से लगानी है। बस बटर आपको बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे लेना है। इससे क्या है, आप इसे ना आसानी से ब्रेड के ऊपर लगा सकते हैं। अगर बटर थोड़ा सा टाइट होगा तो उसमें आपको लगाने में दिक्कत होगी। तो इस तरीके से पहले चारों ब्रेड के ऊपर बटर को हम अच्छे से लगा लेंगे। और अब इस चारों ब्रेड के ऊपर हम लगाएंगे सैंडविच वाली चटनी। इसकी रेसिपी ऑलरेडी मेरे चैनल पे है, आप जाके देख सकते हैं। ये चटनी भी बहुत ही इजीली बन सकती है और आप इसे एक बार बना के ना तीन से चार दिन तक फ्रिज में आराम से स्टोर करके रखिए, ना ही इसका कलर चेंज होगा ना ही टेस्ट चेंज होगा। तो ये देखिए चारों ब्रेड के ऊपर चटनी को भी अच्छे से लगा लिया है। अब हम लेंगे टमाटर के स्लाइसेस और एक ब्रेड के ऊपर हम लगाएंगे टमाटर के स्लाइसेस। बिल्कुल पतले पतले आपको यहाँ पे स्लाइसेस कट करने हैं, ज़्यादा मोटे नहीं काटने हैं। और दूसरी ब्रेड पे हम लगाएंगे खीरे के स्लाइसेस, ये भी आपको बिल्कुल पतले पतले काटने हैं। इससे क्या है, आप इसे पतले पतले स्लाइसेस में काटेंगे ना तो सैंडविच ज़्यादा बड़ा नहीं बनेगा, आपको खाने में भी थोड़ी सी दिक्कत नहीं होगी। अब तीसरी ब्रेड के ऊपर हम लगाएंगे प्याज के स्लाइसेस और उसी के साथ जो चौथी ब्रेड है इसके ऊपर हम लगाएंगे आलू के स्लाइसेस। तो उबला हुआ आपको आलू ले लेना है और उसको भी काट लेना है। तो ये देखिए चारों ब्रेड के ऊपर हमने ये लगा लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर थोड़ा सा चाट मसाला, काला नमक इस तरीके से डाल देंगे। इससे क्या है, जब आप इसे खाएंगे ना तो ये अंदर से फीका नहीं लगेगा। तो मैंने यहाँ पे ये चाट मसाला ले लिया है, इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा हम डाल देंगे। और अब हमें यहाँ पे चाहिए चीज़, तो मैंने ये प्रोसेस चीज़ ली है, ये हम इसके ऊपर ग्रेट करेंगे। और ध्यान रखें, अगर आप चाहते हैं कि बिल्कुल Café Style ये सैंडविच बने तो चीज़ डालने में आपको बिल्कुल भी कंजूसी नहीं करनी है। इन चारों ब्रेड के ऊपर आपको ना तीन क्यूब इसके ऊपर चीज़ के ग्रेट करने हैं, तीन या चार भी आप डाल सकते हैं। जितना चीज़ आप इसके अंदर डालेंगे ना ये सैंडविच उतना ही टेस्टी बनेगा। तो इस तरीके से पहले चारों ब्रेड के ऊपर ना चीज़ को अच्छे से हम ग्रेट कर लेंगे और अब इसके ऊपर डाल देंगे ऑर्गेनो चिली फ्लेक्स, थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे।
और अब हम क्या करेंगे, ब्रेड लेंगे, एक ब्रेड को दूसरी ब्रेड के ऊपर रखेंगे। चीज़ को थोड़ा सा साइड में कर लेंगे, बीच में मतलब इस तरीके से। और अब देखिए एक ब्रेड के ऊपर इस तरीके से चारों ब्रेड को हमें एक के ऊपर एक करके ऐसे रखना है। चीज़ जो साइड में थोड़ी सी गिरी हुई है वो आप इसके बीच में रख दीजिए। और अब हम क्या करेंगे, लेंगे पांचवी ब्रेड और इसके ऊपर हम लगाएंगे बटर अच्छे से और साथ ही में लगाएंगे चटनी। और इस ब्रेड को हम इसके ऊपर रख देंगे इस तरीके से। अब हल्के हाथों से इसे दबाएंगे और चलिए अब इसे सेकते हैं। तो इसे सेकने के लिए मैंने यहाँ पे ये ग्रिल पैन ले लिया है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप नॉर्मल पैन भी ले सकते हैं। गैस की फ्लेम को करेंगे लो टू मीडियम पे और बीच में अच्छे से बटर को लगाएंगे और फिर हम इसके ऊपर ये सैंडविच रख देंगे। अब हम क्या करेंगे, कोई भी प्लेट लेंगे, इसके ऊपर रखेंगे और कोई भी भारी सी चीज़ इसके ऊपर रख देंगे। इससे क्या है, ये सैंडविच अच्छे से दब जाएगा। बिल्कुल ये वही काम करेगा जैसे ग्रिल टोस्टर होता है ना, बिल्कुल उसी तरीके का सैंडविच ये बन के रेडी होगा। तो आपको ग्रिल टोस्टर की ज़रूरत नहीं है, आप इस ट्रिक को फॉलो करें तो आप देखेंगे सैंडविच आपका बहुत ही अच्छे से सिकेगा। जैसे ही आप देखेंगे नीचे से अच्छे से सिक गया है, फिर से ऊपर से बटर अच्छे से लगाएंगे और इसको पलट लेंगे। और फिर से हम इसके ऊपर कोई भी प्लेट रखेंगे, कोई भी उसके ऊपर भारी सी चीज़ रख देंगे। इससे क्या है, ये अच्छे से दब जाएगा। जिस तरीके से ग्रिल टोस्टर पे हम सेकते हैं दोनों साइड से, बिल्कुल वैसा ही ये सिकेगा। और ये देखिए अब यहाँ पे ये अच्छे से दोनों साइड से ये सैंडविच सिक गया है। अब हम इसको दोनों साइड से पलटते हुए थोड़ा सा और क्रिस्पी कर लेंगे। और मैं ना इसकी साइड को भी इस तरीके से हल्का सा सेक रही हूँ, इससे ये और ज़्यादा टेस्टी लगेगा। और जब आप देखेंगे ये सैंडविच अच्छे से सिक गया है, अच्छे से क्रिस्पी हो गया है, फिर आप इसे सर्व कीजिए। और ये लीजिए, ये बिल्कुल Café Style हमारा सैंडविच बनके रेडी है। अब इसे काट लेते हैं और काटेंगे भी इसको बिल्कुल वैसे ही जैसे रेस्टोरेंट में कट करते हैं। तो जिस ट्रिक को मैंने आज फॉलो किया है, एक बार इस ट्रिक से ये सैंडविच बनाइए, मुझे पूरी उम्मीद है आपको ये बहुत पसंद आएगा। और बनाने के बाद ना मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट लिख के ज़रूर बताइएगा अगर आपने इस तरीके से ये सैंडविच बनाया है तो आपको इसका टेस्ट कैसा लगा। तो चलिए अब आप इसे काट लेते हैं। तो पहले बीच में से इस तरीके से थोड़ी-थोड़ी दूरी पे हम इसमें दो कट लगाएंगे और फिर घुमा के बीच में से इसको काट लेंगे। ये देखिए इसको काट लिया है। अब मैं आपको दिखाती हूँ ये किस तरीके से दिखता है। काफ़ी लेयर वाला हमारा ये सैंडविच बन के रेडी है। काफ़ी टेस्ट है इसमें, प्याज है, खीरा है, आलू है और साथ ही में टमाटर है। तो चलिए अब इसे गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। और इसके ऊपर थोड़ा सा हम चीज़ भी ग्रेट करेंगे, तो चीज़ डालने में बिल्कुल भी कंजूसी मत कीजिएगा, बहुत ही यम्मी लगता है ये चीज़ के साथ। बिना चीज़ के ना इसका टेस्ट बिल्कुल बेकार है। तो इस तरीके से इसको हम सर्व करेंगे। लास्ट में हम इसको अपने स्टाइल से सर्व कर रही हूँ मैं, आप जिस तरीके से करना चाहें उस तरीके से कर लें। थोड़ा सा बटर लगाएं, थोड़ी सी चटनी लगाएं, लेकिन चीज़ इसके ऊपर ज़रूर ग्रेट करें।
साथ ही में डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और ये लीजिए, ये हमारा बहुत ही यम्मी सैंडविच बनके रेडी है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आज की वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो देर ना करते हुए जल्दी से Rita's Tadka के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जल्दी ही मिलेंगे, तब तक के लिए बाय।